हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI ki PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों, आप लोगों के लिए gramin parivesh के हर टॉपिक का कितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हो सकते हैं विद कॉन्सेप्ट प्लस प्रैक्टिस, उसके साथ मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। अब तक हमने ते-, तीन टॉपिक खत्म कर लिए हैं, चौथा आज एक वीडियो में खत्म हो जाएगा। बाकी जितने भी टॉपिक हैं वो सब एक एक वीडियो का सामान है, उनके बाद ज़्यादा सौदा नहीं है जो हमको उनसे सीखना पड़ेगा। देखो, सामाजिक शोध विधियाँ है ना, ये जो शोध प्रणालियाँ हैं ग्राम विकास की, इसमें ये ना बहुत, अ, एकदम टिपिकल सा टॉपिक है। इसमें शोध विधियाँ पढ़नी है और मतलब यूट्यूब पे क्या है ना कि किसी ने कुछ भी पढ़ा दिया है, चाहे कोई कितने बड़े प्लेटफॉर्म पे मास्टर बने हुए हैं या छोटे प्लेटफॉर्म पे, किसी ने कुछ भी पढ़ा दिया है। तो मुझे भी आप लोग बहुत लंबे समय से कह रहे थे सर शोध विधियाँ पढ़ाओ, सर शोध प्रणालियाँ पढ़ाओ। तो शोध प्रणालियाँ मैंने सोच रखा था कि मैं एमसीक्यू के थ्रू करवाऊंगा, क्योंकि इनको अलग से पढ़ाना बहुत एकदम जटिल सा है। यहाँ पे हम क्या काम करेंगे, एमसीक्यू के माध्यम से कर लेंगे, एमसीक्यू भी सॉल्व हो जाएंगे और हमारा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। लगभग पचास क्वेश्चन हम इस पे करने वाले हैं, आप ध्यान से देखते रहिए। दस ग्यारह विधियां हैं, दस ग्यारह प्रणालियां हैं जिनके माध्यम से ग्राम विकास के संबंध में शोध किया जाता है, रिसर्च किया जाता है। रिसर्च, अच्छा एक बात है, जो आपका शोध विधि है वो क्यों किया जा रहा है, शोध प्रणाली क्यों मतलब ये किया जा रहा है, क्या जरूरत है शोध करने की? तो शोध करने की जरूरत इसलिए, शोध का जो मतलब इंग्लिश वर्ड है वो है रिसर्च, है ना। रिसर्च करना है तो रिसर्च क्यों करना है भाई? दिमाग में खराबी है या सिर में खाज है या डंड्रफ है, क्या है? ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उसका रीजन ये है दोस्तों कि रिसर्च करके पता लगाया जाता है कि भाई क्या स्थिति है, मन आदमी का दिमाग कैसा है, मानसिक विचार कैसे हैं, सामाजिक स्थिति क्या है, सुविधाएं क्या हैं, कितने लोग पढ़े लिखे हैं, सब चीज़ें जानी जाती हैं। उसके आधार पर देखा जाता है कि भाई कितनी चीज़ों की आवश्यकता है, ग्राम विकास हमको किस ढंग से करना चाहिए, उस चीज़ के लिए ये सब सामाजिक शोध विधियां लगाई जाती हैं। दूसरी बात है, हमको क्या इम्प्लीमेंट करना है उसके लिए शोध विधियां हैं, ठीक है। पहले हम पूरा डेटा उठा लें और सब चीज़ देख लें, समझ लें कि भाई क्या-क्या नीड है, उसके अकॉर्डिंग एक पूरा प्लान, एक पूरी योजना लेके आएँ और उसको इम्प्लीमेंट करें। इम्प्लीमेंट करने के बाद अब उसका इवेल्युएशन करना भी ज़रूरी है, उसका मूल्यांकन करना भी ज़रूरी है कि भाई वो इफेक्टिव हुआ भी है कि नहीं हुआ है। तो ये सारे के सारे जो ये गणितीय, अ, जो संबंध आ जाते हैं शोध प्रणालियों में, शोध विधियों में आ जाते हैं। तो अभी हम कुल मिला के दस ग्यारह शोध विधियों को पढ़ेंगे, देखेंगे और एमसीक्यूज करते रहेंगे। ध्यान से आप लोग बिना ध्यान भटकाए वीडियो देखते रहिए और समझते रहिए। पहला प्रश्न है हमारा, सामाजिक शोध विधि, ये पहली विधि है हमारी, के संबंध में पाया जाता है। जो सामाजिक शोध विधि है इसको आप नोट कर लेंगे चाहिए तो साइड बाय साइड में, कि जो सामाजिक शोध विधि है उसके संबंध में क्या सही है। तो सामाजिक, अ, शोध विधि में सामाजिक घटना चक्र, घटनाक्रम जो होता है इसको देखा जाता है ना, इसके विभिन्न पहलुओं का निरीक्षण किया जाता है, इनको देखा जाता है। मानव व्यवहार को देखा जाता है, सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्षों को देखा जाता है। यदि आपसे पूछे कि भाई सामाजिक शोध विधि में क्या-क्या देखा जाता है, किन-किन आधार पर चीजें होती हैं, तो सामाजिक घटनाक्रम होता है, मानव व्यवहार <clears throat> मानव व्यवहार होता है और सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्ष होते हैं। तो ये आपका बिल्कुल इसमें चौथा सही हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, ठीक है। और ये जो है आपका सामाजिक शोध विधि है ना, इसका इसका पूरा नाम अगर आप देखेंगे तो इसका पूरा नाम आएगा आपका सामाजिक एवं ग्रामीण विकास शोध विधि, ग्रामीण विकास शोध विधि, है ना, ये पूरा का पूरा नाम है इसका। तो इसके अंतर्गत इन पहलुओं को ध्यान में रखते हुए क्या किया जाता है, रिसर्च किया जाता है, ठीक है। अभी और दूसरा अगले अगले क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक शोध विधि की विशेषताएं नहीं है, है ना, विशेषताएं नहीं है, है ना कि। तो अभी इसमें देखो सामाजिक शोध विधि जो है वो एक वैज्ञानिक पद्धति है, वैज्ञानिक पद्धति है, नए तथ्यों की खोज की जाती है, ठीक है, ये भी सही है, वैज्ञानिक पद्धति है। विशेषता जो है, पहले हम देख रहे हैं वैज्ञानिक पद्धति है, वो भी विशेषता है, नए तथ्यों की खोज है, ये भी विशेषता है इसकी। तीसरा जो पॉइंट है, सांख्यिकी विश्लेषण की कमी, ये नहीं है, क्या ये नहीं है, ये क्या है, ये इसकी एक कमी है, क्या है, विशेषता नहीं है, ये इसकी एक कमी है कि सांख्यिकी विश्लेषण की कमी हो जाती है और प्रमाणों का विश्लेषण ये भी हो जाता है। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा चीज़ों को समझना जटिल हो सकता है, परंतु ये टॉपिक ही ऐसा है, आपको थोड़ा समझदारी से इसको लेकर चलना पड़ेगा। आप एमसीक्यूज को देखते रहिए, समझते रहिए, एग्जाम में चीज़ें आएंगी तो आप एज it is उनको सही कर दीजिए। अगला प्रश्न है हमारा, सामाजिक शोध विधि के विषय क्षेत्रों में कौन-कौन शामिल नहीं होता है। देखो यानी कि सामाजिक शोध विधि है, यहाँ पे सबसे पहले सबसे पहले हमने देखा कि सामाजिक शोध विधि में किन किन संबंधों को देखा जाता है, तो सामाजिक घटनाक्रम को, मानव व्यवहार को और मानव जीवन के सामाजिक पक्षों को, विभिन्न पक्षों को देखा जाता है। दूसरी बात है, इसमें आपकी क्या आ गई, विशेषताएं आ गई कि वैज्ञानिक पद्धति है, नए तथ्यों की खोज होती है और प्रमाणों का विश्लेषण होता है। और तीसरा है आपका कि किन किन क्षेत्रों में ये कार्य करती है, तो इसमें से शामिल कौन सा नहीं होता है। तो पहले हमको ये पता होना चाहिए कौन कौन सा होता है। तो ग्रामीण समुदाय भी होता है, क्या होता है दोस्तों, ग्रामीण समुदाय भी आपका होता है। उसके बाद सामूहिक व्यवहार भी होता है, है ना, इन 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 क्षेत्रों को ध्यान दिया जाता है, ठीक है। भूमि वितरण जैसा कुछ नहीं होता, भूमि वितरण का क्या मतलब है सामाजिक शोध विधि में, और सामूहिक संघर्षों, क्योंकि आप ये देख रहे हो मानव व्यवहार की भी यहाँ पर चर्चा की जाती है। बात समझ में आ रही होगी, तो यही आपका ऑप्शन इसमें हो जाएगा।
अगला प्रश्न है हमारा, सामाजिक शोध विधि का व्यावहारिक उद्देश्य क्या है? है ना? तो सामाजिक शोध विधि का व्यावहारिक उद्देश्य उद्देश्य क्या है कि भाई समस्या का समाधान किया जाए, बिल्कुल। सामाजिक नियंत्रण किया जाए चीजों पर, है ना, सामाजिक नियंत्रण किया जाए, तनाव कम किया जाए, सामाजिक नियंत्रण कम किया जाए या किया जाए यानी कि सोसाइटी के बीच में जो तनाव है उसको कम किया जाए। सामाजिक विघटन निराकरण, जो समाज में प्रतिदिन विघटन हो रहा है, टूट रहा है समाज, उस समस्या का निराकरण किया जाए, है ना। ये सब चीजें हैं। अपराध इत्यादि जो हैं, अपराध इत्यादि हैं, इनमें कमी लाई जाए, ये सामाजिक शोध की व्यावहारिक उद्देश्य है। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका ये सभी। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक शोध विधि की समस्या नहीं है? है ना, सामाजिक शोध विधि की समस्या नहीं है। तो निदर्शन चयन की समस्या, है ना, ये एक समस्या है इसमें, ठीक है। वस्तुनिष्ठता का अभाव, ये भी समस्या है। सही माप का अभाव, ये भी समस्या है। जबकि अभी हमने पढ़ा कि सामाजिक विघटन का निराकरण सामाजिक शोध विधि की कोई समस्या ना होकर क्या है, इसका एक व्यावहारिक उद्देश्य है। क्या है दोस्तों? एक व्यावहारिक उद्देश्य है सामाजिक विघटन का निराकरण। चीजें समझ में आ रही होंगी, क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण शोध विधि, अगली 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 विधि आ गई है। पहली विधि थी हमारी सामाजिक शोध विधि या सामाजिक एवं ग्रामीण शोध विधि, है ना। अगली जो हमारी आ गई है विधि वो है सामाजिक सर्वेक्षण शोध विधि। इसके उद्देश्य क्या हैं? तो इसके उद्देश्य हैं सामाजिक घटना का वर्णन, ठीक है, इसका वर्णन करना है, उनकी जो समाज की समस्याएं हैं, घटनाएं, उनकी खोज करना है। कार्य कारण संबंध की खोज, मतलब कोई कार्य हो रहा है और उसका कारण क्या है, इनके बीच में जो रिलेशन है उसको खोजना। रचनात्मक कार्य करना, जो कंस्ट्रक्टिव वर्क है उनको करना, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या आ जाएगा, उपरोक्त सभी इसके उद्देश्य हैं, किसके, आपके सामाजिक सर्वेक्षण विधि। ठीक है, आप इसको रिवाइज जरूर कीजिएगा, तभी ये चीजें आपकी हो पाएंगी। अगला प्रश्न है, सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति का प्रमुख गुण नहीं है, है ना। यानी कि ये जो चार ऑप्शन है, इन चार ऑप्शन में तीन तो गुण होंगे और एक गुण नहीं होगा। तो सामाजिक सर्वेक्षण विधि जो है उसमें क्या रहेगा आपका, उसमें वस्तुनिष्ठता होती है। जबकि वस्तुनिष्ठता का मतलब होता है सब्जेक्टिविटी, यानी कि किसी चीज का एक स्पेसिफिक आंसर होना, ठीक है। सब्जेक्टिविटी क्या चीज होती है कि आप जितने भी चाहे लोगों से पूछ लो, अगर एक क्वेश्चन का अगर ये पूछा जाएगा कि भारत की राजधानी क्या है, तो चाहे एक लाख आदमी उत्तर दें, एक दे, एक करोड़ दे, एक अरब दें, तो उसका उत्तर दिल्ली ही रहेगा। ये है वस्तुनिष्ठता। परिवर्तन ना आना, तो सामाजिक सर्वेक्षण जो पद्धति है इसका गुण क्या है कि वस्तुनिष्ठता होती है, जबकि सामाजिक शोध विधि में नहीं होता ये चीज, ठीक है। वैज्ञानिक परिदृश्य भी रहता है, ठीक है, और गुणात्मक सूचनाएं भी होती हैं, जबकि समस्या का चुनाव इसका एक गुण नहीं होता है, ये आपको समझना होगा, ठीक है, ये इसका गुण नहीं है।
है ना। जबकि क्या होता है समस्या का चुनाव, समस्या का चुनाव कब कब किया जाता है, ये किसी ना किसी तरह से आपको चरण है, एक ना स्टेप है किसी चीज का, ये इस पद्धति का स्टेप है कि भाई हम पहले प्रॉब्लम का चयन करें, चुनाव करें कि प्रॉब्लम है क्या, उसके अकॉर्डिंग फिर हम सर्वे वगैरह करेंगे और शोध पूरा का पूरा शोध पद्धति या प्रणाली का यूज करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति के प्रमुख दोष हैं। तो अवास्तविक घटनाएं इसमें बहुत रहती हैं, निदर्शन त्रुटि होती है, अमूर्त घटनाओं का अध्ययन असंभव होता है, उपरोक्त सभी ही इस पद्धति के प्रमुख दोष। अगला हमारी विधि आ गई, अगली विधि आ गई ऐतिहासिक अनुसंधान विधि, तीसरी विधि आ गई हमारी, का संबंध पाया जाता है। तो नाम से ही पता लग रहा है ऐतिहासिक है। ऐति, ऐतिहास क्या होता है? इतिहास का मतलब होता है पहला, यानी कि बीता हुआ, और बीता हुआ क्या होता है? भूतकाल का। तो भूतकाल के शोध से, मतलब कि इति, इतिहास में क्या हुआ इसके संबंध में आ, शोध किया जाता है कि भाई हम पुराने टाइम से सीखें और फ्यूचर के लिए सीखें और वर्तमान को भी हम लोग अच्छा करें, इनके बीच में संबंध स्थापित करें, उसके लिए ऐतिहासिक शोध अनुसंधान पद्धति अपनाई जाती है। अगला प्रश्न है, ऐतिहासिक अनुसंधान विधि के अध्ययन क्षेत्र में शामिल पाया जाता है, यानी कि जो ये ऐतिहासिक अनुसंधान पद्धति है या विधि है, इसके क्षेत्र क्या क्या हैं, कहाँ किन किन एरिया को टारगेट करती है। तो संस्थाओं के कार्य भी इसमें होते हैं, संवैधानिक व्यवस्थाओं का अध्ययन भी इसमें होता है, मनोवैज्ञानिक विचारों का विकास भी होता है। जब आप ऐतिहासिक अध्ययन करोगे किसी चीज का, तो वहां पे आप संस्थाओं का कार्य को तो देखोगे कि भाई जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो आपकी पूरे के पूरे संगठन बने हुए हैं, संस्थाएं बनी हुई हैं, उनके क्या कार्य थे, संवैधानिक व्यवस्था क्या थी उस समय, मनोवैज्ञानिक विचार क्या थे, उनका विकास कैसे हुआ, तो ये सारे ही इसके उत्तर हो जाएंगे, ये सारे ही इसके उद्देश्य हो जाएंगे। तो ऐतिहासिक अनुसंधान विधि के सभी क्षेत्र। अगली पद्धति हमारी आ गई वैज्ञानिक पद्धति का, वैज्ञानिक पद्धति है ना, वैज्ञानिक पद्धति। तो चार पद्धति पढ़ ली अब तक हमने, सामाजिक शोध विधि, दूसरा हमने पढ़ लिया सामाजिक सर्वेक्षण विधि, तीसरा हमने पढ़ लिया ऐतिहासिक अनुसंधान विधि, और चौथी विधि हमारे पास आ गई है वैज्ञानिक पद्धति या वैज्ञानिक वैज्ञानिक विधि। वैज्ञानिक पद्धति का सामाजिक शोध कार्य किस आद, किस पर आधारित नहीं होता है, है ना। तो वैज्ञानिक जो पद्धति होती है तो किस चीज पे होगी? ये डेटा पे होगी, ये प्रैक्टिकल पे होगी, ये आपके रीजनिंग एबिलिटी पे होगी, या आपकी कैलकुलेटिव एबिलिटी पे होगी। तो परीक्षण करना, टेस्ट करने पर होगा, प्रैक्टिकल करना आपकी रीजनिंग एबिलिटी पे होगी, थिंकिंग पे नहीं चलेगी ये चीज़, है ना। आप सोच सकते हैं कि वैज्ञानिक पद्धति में जो सामाजिक शोध कार्य होता है वो थिंकिंग बेस नहीं चलता है, वो प्रैक्टिकल बेस चलता है, वो रीजनिंग बेस चलता है, है ना, वो आपका परीक्षण के आधार पर चीजें चलती हैं। ठीक, अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन वैज्ञानिक शोध पद्धति की विशेषता नहीं है? तो वैज्ञानिक जो शोध पद्धति होती है उसमें क्या होता है, प्रैक्टिकल करते हैं, प्रैक्टिकल करते हैं तो सत्यापनशीलता, यानी कि किसी चीज को सिद्ध करना, सत्य सिद्ध करना, तो सत्यापनशीलता हो गया, रीजनिंग एबिलिटी होगी, और इसमें क्या होगा, निश्चितता भी होती है। अगर डेटा असली रहेगा तो निश्चितता रहेगी, जबकि भावनात्मक या विचारों का यहाँ पर चिंतन का कोई भी खेल नहीं है। यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, सामाजिक समस्याओं के शोध कार्य में वैज्ञानिक पद्धति के तहत अपनाए जाने वाले प्रमुख चरणों में कौन सा चरण शामिल नहीं है? देखो, जब सामाजिक समस्याओं के शोध के लिए वैज्ञानिक पद्धति को अपनाया जाता है तो किस हिसाब से चीजें की जाती हैं, कौन-कौन से चरण उसमें होते हैं कि पहले हम समस्या का चुनाव करेंगे, उसके बाद हम वेरिएबल्स का चयन करेंगे, उसके बाद हम डेटा को कलेक्ट करेंगे, इस तरह सब चीज़ें रहेंगी और पूरी पूरी पद्धति अपनाई जाती है। तो वैज्ञानिक जो पद्धति है उसमें सबसे पहले प्रॉब्लम को डिटेक्ट करते हैं, उसको चुनते हैं, उसके बाद वेरिएबल्स का चयन करते हैं, चरों का चयन करते हैं, उसके बाद सामग्री संकलन करते हैं, यानी कि जो सामग्री है हमारे पास जो भी उस चीज़ के लिए नीडेड है वो करते हैं। तो सार्वभौमिक सिद्धांत स्थापित करना ये नहीं होता है ना, ये कोई नहीं होता, क्योंकि हमको कोई आ, कोई आ, बात थोड़ी बनानी है या हमको कोई सिद्धांत पेश करना है या कुछ करना है, ऐसा कुछ नहीं है। तो यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा, सार्वभौमिक सिद्धांत स्थापित करना इसका प्रमुख उद्देश्य या विशेषता, विशेषता सॉरी चरण नहीं है। अगली हमारे पास शोध विधि आ गई है, तुलनात्मक विधि। तुलना का करने का मतलब होता है कंपेयर करना, कंपेयर करके हम चीजों को देखते हैं, है ना। तो सामाजिक शोध कार्य में तुलनात्मक विधि के तहत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है, है ना, किसका अध्ययन किया जाता है? तो तुलनात्मक जो आपका विधि है उसमें क्या होता है कि तुलना की जाती है कि भाई समाज की क्या स्थिति है, कि भाई किस समाज के किस तबके में रीति रिवाज कैसे हैं, सामाजिक परिवर्तन पहले कैसा था अब कैसा है, इस तबके में कैसा है उस तबके में कैसा है, विशिष्ट सामाजिक कोई घटना है उसका तुलना की जाती है। तो तुलनात्मक विधि में ये सभी आपके आ जाएंगे, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, दिया गया कथन निम्न कथन किन का है? तुलनात्मक पद्धति या विश्लेषण का तात्पर्य केवल कुछ सामाजिक घटनाओं के बीच तुलना करना ही नहीं होता, बल्कि तुलना के माध्यम से उसकी व्याख्या करना भी होता है। यानी कि एक विद्वान है जिनका नाम हमको भी देखना है, वो कह रहे हैं कि तुलनात्मक पद्धति का मतलब ये नहीं है कि आपने सामाजिक घटनाओं को उठाया उनके बीच में कंपेयर कर दिया, नहीं, इतना ही काम खत्म नहीं होता है। आपने कंपेयर किया, उसके बाद आपने एनालिसिस किया, उसके बाद आपने आप विश्लेषण किया, देन आपने उसके बाद एक्सप्लेन किया, चीजों को व्याख्या की। ऐसा कौन कह रहे हैं तुलनात्मक पद्धति के बारे में? तो गिन्सबर्ग हैं। कौन है? गिन्सबर्ग, ये आपको नाम इनका याद रखना, ठीक है। सब सब ये सोशलिस्ट सोशलिस्ट हैं सब लोग, समाजवादी विद्वान हैं सब लोग, उन्होंने सब बातें कही। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तुलनात्मक शोध पद्धति के शोध चरण का भाग नहीं है?
है ना, शोध उसका चरण का भाग नहीं है, है ना। जबकि हमने तुलनात्मक शोध पद्धति अपना रहे हैं तो उसमें क्या-क्या चरण होते हैं, तो इकाइयों का अवलोकन किया जाता है ना, इकाइयों का अवलोकन किया जाता है, इकाइयों को इकट्ठा किया जाता है, सामाजिक तथ्यों का संग्रह किया जाता है, सामाजिक परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन नहीं किया जाता, उनकी तुलना की जाती है ना। यहाँ पे अगर तुलना होता तो बिल्कुल सही होता, अध्ययन नहीं होगा। सामाजिक परिवर्तन का अध्ययन करना नहीं, तुलना और सामान्यीकरण करना, नॉर्मलाइज करना उनको, ये तीनों के तीनों चरण इसमें हो जाएंगे, जबकि सामाजिक परिवर्तन का अध्ययन करना नहीं हो। ठीक है, अगला प्रश्न है, जब किसी समाज के समूह का अध्ययन करने के लिए कुछ इकाइयों का चयन किया जाता है जिसमें समाज के गुणों का प्रतिनिधित्व होता है, क्या कहलाता है? देखो अब अगली हमारे पास क्या आ गई है, अगली पद्धति आ गई है निदर्शन विधि। निदर्शन विधि हमारे पास आ गई है कि जब समाज के किसी समूह का अध्ययन करने के लिए कुछ इकाइयों का, कुछ यूनिट्स का चयन किया जाता है जिसमें समाज के गुणों का प्रतिनिधित्व होता है, तो क्या विधि होती है? वो निदर्शन विधि होती है। यानी कि आपने क्या काम किया कि पूरी सोसाइटी है, उसमें एक समूह, दो समूह, तीन समूह, चार समूह, पांच समूह, और आपने इनका अध्ययन करने के लिए, पूरे समाज का अध्ययन करने के लिए एक तो इस यूनिट को उठा लिया, एक इस यूनिट को उठा लिया, और इन यूनिट्स में पूरे के पूरे समाज का जितने भी गुण हैं उनका प्रतिनिधित्व है, तो ऐस इनके माध्यम से जब अध्ययन किया जाता है तो निदर्शन विधि कहलाती है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन निदर्शन पद्धति की प्रमुख विशेषताएं हैं? तो क्या किया जाता है निदर्शन विधि में? प्रतिनिधि इकाइयों का अध्ययन होता है। अभी हमने देखा कि प्रतिनिधि इकाइयों का अध्ययन होता है, ठीक है। निर्वाचित इकाइयों का बृहत अध्ययन होता है, बिल्कुल सही है, है ना। यानी कि क्या करते हैं कि प्रतिनिधि इकाइयों को निर्वाचित करते हैं, पकड़ते हैं हम, जो प्रतिनिधित्व कर रही हैं समाज की सारी गुणावली का। उसके बाद उनका बृहत अध्ययन किया जाता है। उसके बाद सूचनाओं का ये निरीक्षण है, बाद कह सकते हैं या विशेषताएं हैं, सूचनाओं का निरीक्षण किया जाता है। तो इसमें सभी सही है, उपरोक्त सभी इसमें हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन निदर्शन शोध पद्धति के गुण नहीं है, है ना, गुण नहीं है। तो समय की बचत होती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे आप देखो निदर्शन विधि में हमने पूरे के पूरे समाज का अध्ययन नहीं किया, उसमें से इकाइयों को उठा लिया, और इकाइयों को हमने उठा लिया तो हमारा क्या होगा, हम पांच अगर छह समाज के यूनिट का अध्ययन करेंगे तो समय ज्यादा लगेगा, पर अगर कम का करेंगे और वो पूरे के पूरे समाज को क्या कर रही है, रिप्रेजेंट कर रही है, उनको प्रतिनिधित्व प्रदान कर रही है, तो निश्चित सी बात है हमारे पास क्या होगा, समय कम लगेगा। दूसरी बात है समय कम लगेगा और कम का काम कर रहे हैं तो धन की बचत भी होगी। तीसरी बात है विशेष ज्ञान की आवश्यकता, ऐसा नहीं है, ये इसकी कमी है ना कि इसका गुण है, और प्रशासनिक सुविधा भी इसमें मिलती है, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी, ये इसका गुण नहीं। अगला प्रश्न है, अगर अगली विधि एक तरह से आप कह सकते हैं अनुसूची विधि आप इसको कह सकते हैं। अनुसूची में निम्न में से किसकी विशेषताएं एवं गुणों का समन्वय पाया जाता है, है ना, समन्वय पाया जाता है। देखो अनुसूची जब होती है ना, तो अनुसूची एक तथ्यों की एक संकलन विधि है। अनुसूची में क्या होता है कि जो डेटा होता है उसको कलेक्ट किया जाता है।
और डेटा कलेक्ट करने के बाद फिर क्या किया जाता है, मतलब इकट्ठा करने के बाद उसका अवलोकन किया जाता है, देखा जाता है उसको, है ना। क्या किया जाता है, अवलोकन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद इंटरव्यू भी करते हैं, जरूरत पड़ती है तो क्या होता है, साक्षात्कार भी होता है। साक्षात्कार होने के बाद प्रश्नावली भी होती है। क्या होती है, प्रश्नावली, क्वेश्चन भी पूछते हैं, रैंडम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। ये सब चीजें होती हैं इसमें। तो अवलोकन, साक्षात्कार और प्रश्नावली, ये सभी ही अनुसूची की विशेषताएं हैं जिसकी एवं इन सभी गुणों का समन्वय इसमें पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची की विशेषता नहीं है? इनमें से कौन सी अनुसूची की विशेषता नहीं है? तो सीमित आकार होना ये एक विशेषता है, है ना, ये एक विशेषता है। प्रत्यक्ष संपर्क होता है, बिल्कुल डायरेक्टली जब आप डेटा इकट्ठा करेंगे, पीछे देखो आप, जब आप डेटा इकट्ठा करेंगे, इंटरव्यू लेंगे, क्वेश्चनिंग करेंगे, क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे, तो आपका क्या होगा, आपका डायरेक्ट कांटेक्ट होगा, है ना। क्रॉस प्रश्नों की व्यवस्था भी वहां पर रहने वाली है। जबकि आंकड़ों का संकलन होना विशेषता नहीं है। वो क्या चीज है, आंकड़ों का संकलन होना क्या चीज है? आंकड़ों का संकलन होना एक प्रोसेस है इसका, वो विशेषता नहीं है, वो एक प्रोसेस है, वो एक चरण है इसका। ये आपको बात यहाँ पर ध्यान रखनी है, ठीक है। क्या चीज है वो, इसका एक उद्देश्य है। क्या है, उद्देश्य है, है ना। थोड़ा सा टिपिकल चीजें हो रही हैं, बट आप इतना भी सुन लोगे तो काफी आपकी समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन अनुसूची का प्रकार नहीं है? अनुसूची का प्रकार क्या, प्रलेख अनुसूची भी होती है। क्या होती है, प्रलेख अनुसूची होती है। जातिगत अनुसूचियां नहीं होती है। मूल्यांकन अनुसूची होती है, आपने इवैल्यूएशन किया, और साक्षात्कार अनुसूची होती है, जबकि जातीय अनुसूची नहीं होती। तो प्रलेख अनुसूची होती है, आपकी मूल्यांकन अनुसूची होती है, आपकी क्या होती है, साक्षात्कार अनुसूची होती है। तो इस तरह की अनुसूचियां रहती हैं, जातीय अनुसूची नहीं होती। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन अनुसूची का प्रमुख गुण नहीं है? तो अनुसूची का प्रमुख गुण में क्या आता है, वास्तविक सूचनाओं की जानकारी मिलती है, क्योंकि डायरेक्ट आप कर रहे हैं। अवलोकन आवश्यक है ना, शक्ति का विकास होता है, आप जा जाके देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं चीजों को। अनास अनावश्यक की सूचनाओं से बचाव हो जाता है। आप जाएंगे, आपको जो डेटा चाहिए आप आप उस उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए जो जो चीज जरूरी होगी पूछ लेंगे। इसमें सीमित क्षेत्र का अध्ययन होता है, ये नहीं, सीमित क्षेत्र का अध्ययन नहीं होता भाई। जब आप डेटा कलेक्ट करेंगे तो आप एक बड़े, एक बृहद क्षेत्र का अध्ययन करेंगे, तो ये गुण नहीं है, ये इसका दोष है, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से कौन अवलोकन की प्रमुख विशेषताएं हैं? अवलोकन जो होता है, जो अभी हमने देखा कि भाई आपका जो अनुसूची है उसका एक विशेषता है, गुण है अवलोकन, है ना। तो अवलोकन जो है उसकी प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं? तो अवलोकन क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है एवं सूक्ष्म अध्ययन होता है। डायरेक्टली आप जाते हैं, लोगों से मिलते हैं और एक माइक्रो स्टडी जैसा होता है। विश्वसनीय सूचना का स्रोत होता है। आप डायरेक्टली जाएंगे, देखेंगे, अवलोकन करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। सामूहिक व्यवहार का भी आपको पता लगता है। तो ये सभी आपकी अवलोकन की विशेषताएं हो जाएंगी। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन अवलोकन का प्रमुख प्रकार नहीं है? तो सहभागी अवलोकन बिल्कुल ठीक है, क्षेत्र अवलोकन बिल्कुल सही है, है ना, व्यवस्थित अवलोकन बिल्कुल सही है। देखने से पता लग रहा है कि तीनों में पीछे अवलोकन है, जबकि उल उपकल्पना, उपकल्पना का निर्माण करना, है ना, उपकल्पना क्या होता है? हाइपोथेसिस होता है। आपने कोई थीसिस बनाई तो वो चीज रहती है, तो उपकल्पना निर्माण करना ये क्या है? इसका प्रकार नहीं होता है। ये क्या चीज है? ये विशेषता है। ये क्या चीज है? ये विशेषता है। आपने डेटा इकट्ठा किया, सब काम किया, अवलोकन किया, आपने प्रश्नावली पूछी, साक्षात्कार किए, सब चीज आपने देखी, अपने गुणों का विकास किया, बाद में आपने उस पर थीसिस लिख दिया, हाइपोथेसिस उस पर आपने लिख दिया, तो सब चीज। अगला प्रश्न है, अवलोकन को वैज्ञानिक विधि की कौन सी विधि कहा जाता है? अवलोकन को वैज्ञानिक विधि की शास्त्रीय विधि कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? शास्त्रीय विधि कहा जाता है, आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, अवलोकन पद्धति की प्रमुख समस्याएं, सीमाएं या दोष। देखो, या तो प्रॉब्लम्स बोलते हैं या लिमिट्स बोलते हैं या डीमेरिट्स बोलते हैं। तो इनमें से कौन सी है अवलोकन पद्धति की? तो विश्वसनीयता का अभाव ये रहता ही है अवलोकन में थोड़ा सा, है ना। सीमित क्षेत्र अध्ययन ये हमने देखा अभी। संख्यात्मक पद्धति का प्रयोग करना थोड़ा कठिन होता है। तो उपरोक्त सभी ही इसमें आपके दोष, सीमाएं या लिमिट्स आ जाए। अगला प्रश्न है, साक्षात्कार विधि आ गई। अगली कौन सी आ गई? साक्षात्कार, है ना। साक्षात्कार विधि कह सकते हैं या साक्षात्कार आप उसको कह सकते हैं, है ना। साक्षात्कार के उद्देश्यों का भाग नहीं है, है ना। साक्षात्कार के उद्देश्यों का भाग नहीं है। तो साक्षात्कार करेंगे तो फिर आप हाइपोथेसिस का निर्माण भी करेंगे, आप डेटा का संकलन भी करेंगे, प्राथमिक तथ्यों का आप पुनरीक्षण भी करेंगे, जबकि लचीलापन का कोई मतलब नहीं होता। साक्षात्कार में ढील थोड़ी दी जाती है, जो चीज पूछनी होती है वो चीज पूछी जाती है, बात खत्म हुई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन साक्षात्कार के प्रमुख दोष हैं, है ना, प्रमुख दोष हैं। तो अगर आप घर घर जाके साक्षात्कार करोगे, आपको लोग रखने होंगे। खर्चीली विधि है, एक रूपता में कमी भी देती है। मौखिक उत्तर पर विश्वास करना भाई कितना सही है कितना गलत है, ये थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है। तो ये सभी ही क्या हो जाते हैं आपके दोष इसके हो जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर प्रश्नावली का वर्गीकरण, यानी कि देखो अभी जो हम पढ़ रहे थे अवलोकन विधि, सॉरी, जो आपका हमने अनुसूची पढ़ी, अनुसूची में अवलोकन आया, साक्षात्कार आया और प्रश्नावली आई, तो सबके क्वेश्चन हम लोग करते जा रहे हैं ना। तो प्रश्नावली का वर्गीकरण आ, या प्रकार नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं है? तो प्रतिबंधित प्रश्नावली ये भी होता है, खुली प्रश्नावली ये भी होता है, मिश्रित प्रश्नावली ये भी होता है, संरचित प्रश्नावली जैसा कुछ भी नहीं होता है, इसको आपको ध्यान नहीं रखना है। तो प्रतिबंधित, खुली आ, क्या होता है, एक तो एक तो हो गया आपका प्रतिबंधित, दूसरी हो गई खुली, तीसरी हो गई आपकी मिश्रित, और एक चौथी होती है चित्रमय प्रश्नावली, है ना। चित्र दिखा के आप पूछ सकते हैं, इस तरह से चित्रमय प्रश्नावली होता है, चार प्रश्नावली। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रश्नावली प्रविधि का गुण नहीं है, है ना, कौन गुण नहीं है, यानी कि दोष है, गुण नहीं है तो क्या दोष है? सरल प्रविधि है, बिल्कुल सही है, कम खर्चीली है, बिल्कुल इसमें आ, सही है, अपूर्ण सूचना नहीं मिलती है, प्रश्नावली में पूर्ण सूचना मिलती है, तो यही ऑप्शन हो जाएगा। और सूचनाओं की शीघ्र प्राप्ति होती है, ये भी का गुण है, दोष। ये अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रश्नावली के अवगुण या दोष हैं? तो प्रत्युत्तर की समस्या, आप मतलब उत्तर पे पूछ रहे हैं तो ये समस्या है, अस्पष्ट लेख आपने किसी को भेजा उसने सही नहीं लिखा, सूचनाओं की अविश्वसनीयता, ये चीज भी थोड़ी बनी रह सकती है। तो ये सभी ही क्या हो जाएंगे आपके, ये सभी ही आपके आ, इसके अवगुण हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है, दोष है। अगला प्रश्न है अंतर्वस्तु विश्लेषण। अंतर्वस्तु को कहते हैं कंटेंट और विश्लेषण होता है एनालिसिस। जगह जगह होती है चीज ना, आपको देखो अपनी लाइफ में अगर अच्छा करना है तो आप अपने कंटेंट का एनालिसिस करना सीख लीजिए। तो कंटेंट एनालिसिस बहुत बड़ी चीज है। जो भी लोग टीचर टीचर टीचिंग फील्ड में तो ये रामबाण चीज है अंतर्वस्तु विश्लेषण। तो अंतर्वस्तु विश्लेषण पद्धति की सर्वप्रथम शुरुआत कब हुई थी? तो 1926 में हुई थी, आपको ध्यान रखना है। और ये किसने शुरू की थी? मेल, इसके शुरू करने वाले थे मेलकॉम बेली, मेलकॉम बेली ये व्यक्ति थे जिन्होंने अंतर्वस्तु विश्लेषण का कॉन्सेप्ट दिया। अगला प्रश्न है, अंतर्वस्तु विश्लेषण का प्रमुख उद्देश्य कौन सा है? तो अंतर्वस्तु विश्लेषण में क्या होता है कि गुणात्मक तथ्यों को मात्रात्मक स्वरूप दिया जाता है, गुणात्मक अध्ययन को वैषयिक रूप दिया जाता है, संप्रेक्षण के प्रभावी साधनों का विकास किया जाता है, और उपरोक्त सभी, तो उपरोक्त सभी इसमें आ जाएगा। अगला प्रश्न है, वैयक्तिक अध्ययन पद्धति में सामाजिक संबंधों के अध्ययन में शामिल होता है, है ना। वैयक्तिक अध्ययन पद्धति एक नई पद्धति है, वैयक्तिक, है ना, मतलब कि आप सीधे व्यक्ति से आप चीजें पूछ रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, तो इसके संबंध में, हम संबंधों में अध्ययन में क्या-क्या शामिल होता है? तो तथ्यों का, डेटा का एनालिसिस भी होता है, सर्वांगीण अध्ययन होता है, गुणात्मक विश्लेषण होता है, है ना, क्वालिटेटिव एनालिसिस होता है। तो उपरोक्त सभी ही इसके उत्तर हो जाएंगे, आपको ध्यान रखना।
अगला प्रश्न है, किसी एक सामाजिक इकाई, चाहे वह व्यक्ति हो, परिवार हो, संस्था हो या समुदाय हो, के जीवन के अन्वेषण, एनालिसिस एवं विवेचन करने की पद्धति क्या कहलाती है? तो आपको ध्यान रखना है कि किसी सामाजिक इकाई, चाहे व्यक्ति, परिवार, संस्था, समुदाय है, उनके जीवन को अन्वेषित करना, उनका विवेचन करना जिस पद्धति में होता है वह क्या होती है? वैयक्तिक अध्ययन पद्धति कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन वैयक्तिक अध्ययन पद्धति का या वैयक्तिक अध्ययन का प्रमुख गुण नहीं है, यानी कि अवगुण है, है ना, प्रमुख गुण नहीं है, है ना, यानी गहन अध्ययन होता है, गुण है। पक्षपात की संभावना रहती है, गुण नहीं है यानी कि अवगुण है, तो पक्षपात की संभावना रहती है, आदमी पक्षपात कर सकता है। सामग्री की संपूर्णता रहती है, सही है। मनोवृत्ति का अध्ययन होता है, ये सही है, बट ये हमारा ऑप्शन इसमें हो जाएगा, ये गुण नहीं है, ये अवगुण है। अगला प्रश्न है, कौन सांख्यिकी विशेषता को सही संदर्भित नहीं करता है? देखो सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स जो होता है उसकी विशेष विशेषता को आप क्या होता है, सही से संदर्भित नहीं करता, यानी कि उसके बारे में गलत चीजें बोल रहा है। तो सांख्यिकी में तथ्यों का समूहीकरण होता है, यानी कि जो डेटा होता है उसको ग्रुप्स में लाया जाता है। आपको पता है स्टैटिस्टिक्स में क्या होता है, तथ्यों का संख्यात्मक संख्यात्मक की कमी होती है ना, तथ्यों का क्या होता है, आ, संख्यात्मक प्रस्तुतिकरण होता है, है ना, तथ्यों का संख्यात्मक प्रस्तुतिकरण, ये प्रस्तुतिकरण होना चाहिए, संख्यात्मक प्रस्तुतिकरण होता है, बिल्कुल डेटा होते हैं वो नंबर की फॉर्म में रहते हैं। व्यवस्थित एकत्रण की कमी नहीं, सांख्यिकी में व्यवस्थित एकत्रीकरण होता है, कमी नहीं होती, तो यही आपका उसमें ऑप्शन हो जाएगा सी, ये संदर्भित नहीं करता और आंकड़ों का विशुद्ध रूप तो रहता ही। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सांख्यिकी विश्लेषण की उपयोगिता एवं महत्व का स्पष्टीकरण करता है? तो सांख्यिकी विश्लेषण जब करते हैं तो उसकी उपयोगिता महत्व क्या है कि तथ्यों के तुलनात्मक अध्ययन में सहायक होता है, बिल्कुल, कि आप कंपैरिजन कर सकते हैं डेटा का। पूर्वानुमान में सहायक होता है, बिल्कुल सही है। नियोजन के क्षेत्र में सहायक होता है, बिल्कुल सही है। प्लानिंग के क्षेत्र में सही है। उपरोक्त सभी ही इसका उत्तर हो जाएगा, सब जगह इसकी उपयोगिता और महत्व है। अगला प्रश्न है हमारा, सांख्यिकी का सामाजिक जीवन में काफी महत्व है, इसके बावजूद इसमें निम्न में से कौन सी कमियां या उसकी लिमिट्स पाई जाती हैं? तो इसमें क्या होता है, सांख्यिकी में एक जो लिमिट है कि केवल संख्यात्मक तथ्यों का अध्ययन होता है, केवल जो न्यूमरल डेटा है उसी का ही इसमें अध्ययन होता है, बाकी नहीं होता है। इसका दुरुपयोग होने के चांस भी रहते हैं। सांख्यिकी परिणाम का भ्रामक होना, कई बार क्या होता है कि डेटा में विचलन हो गया, दिक्कत हो गई, तो वो भ्रामक भी हो सकता है, है ना, डेटा गलत भी हो सकता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सामाजिक शोध के उद्देश्यों को सैद्धांतिक या शैक्षणिक तथा डैश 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 में विभाजित किया जाता है। तो सामाजिक शोध के उद्देश्य हैं जो हमने सबसे पहले पढ़ा था, उसके उद्देश्य कैसे होते हैं? सैद्धांतिक, शैक्षणिक तथा कैसे होते हैं? व्यावहारिक होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक शोध या क्रियात्मक शोध का सोपान या चरण नहीं है? तो सूचनाओं का चयन करना, इकाइयों का निर्धारण करना, प्राक्कलन का निर्माण करना, उपकरणों का पूर्ण परीक्षण न करना, ये सोपान या चरण नहीं है। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक पद्धति का सामाजिक शोध कार्य किस पर आधारित है? तो अभी हमने पढ़ा वैज्ञानिक पद्धति का जो सामाजिक शोध कार्य है, तार्किकता भी होता है, प्रयोग भी होता है, परीक्षण भी होता है, ये सभी हो जाए। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन साक्षात्कार की प्रमुख विशेषताएं हैं? देखो मैंने अभी आपको पढ़ा है और क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के यहाँ पे आ रहे हैं, तो आप आसानी से यहाँ पर कर पा रहे होंगे, चीजें समझ में आ रही होंगी। तो जो साक्षात्कार विधि है ना, किसमें होता है साक्षात्कार? अनुसूची में होता है, पहले अवलोकन होता है, साक्षात्कार होता है, प्रश्नावली होता है। तो इसमें क्या होता है कि साक्षात्कार की प्रमुख विशेषता एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, बिल्कुल सही है। साक्षात्कार में दो पक्ष होते हैं, एक पूछने वाला, एक बताने वाला, और साक्षात्कार का एक निश्चित उद्देश्य होता है, तीनों सही है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन वैज्ञानिक शोध पद्धति की विशेषता नहीं है? तो तार्किकता भी होती है, निश्चितता भी होती है, सत्यापनशीलता भी इसमें आपकी होती है, है ना, वस्तुनिष्ठता नहीं होती, सब्जेक्ट आपकी ऑब्जेक्टिविटी नहीं होती है ना वैज्ञानिक पद्धति में, ये चीज आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, अमेरिकन सोमीमोलॉजिकल सोसाइटी के ने निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों को सामाजिक शोध अध्ययन के अंतर्गत शामिल किया है? जो अमेरिकन सोमो सोमीमोलॉजिकल सोसाइटी है उसने सामाजिक शोध के लिए ग्रामीण समुदाय का अध्ययन भी सही बताया है, सामाजिक सामाजिक सामूहिक व्यवहारों का अध्ययन भी सही बताया है, पारिवारिक पृष्ठभूमि का अध्ययन भी सही बताया है, उपरोक्त सभी इसमें आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिस प्रश्नावली में सभी प्रश्नों के आगे उत्तरों के अनेक विकल्प दिए होते हैं एवं सूचनादाता को उन्हीं में से एक का चयन करना हो, तब ऐसी प्रश्नावली को क्या कहा जाता है? तो ऐसी प्रश्नावली क्या होती है? बंद प्रश्नावली कहलाती है। आपको इन चीजें ध्यान रखनी है। प्रश्नावलियों के प्रकार भी हम लोगों ने देखे थे, बंद थी, मिश्रित थी, और आपकी खुली थी, और आपकी क्या थी, चित्रमय थी, इस तरह से सब चीजें थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, व्यक्ति द्वारा लिखे गए या दिए गए वक्तव्यों का वास्तविक अर्थ निरूपण को क्या कहा जाता है? तो वास्तविक अर्थ निरूपण को क्या कहते हैं? आंकड़ा विश्लेषण, डेटा एनालिसिस कहा जाता है। अगला प्रश्न है, साक्षात्कार प्रमुख रूप से, इंटरव्यू जो होता है प्रमुख रूप से सामाजिक अंतःक्रिया, इंटरेक्शन की एक प्रक्रिया है, ये किसका कथन है? तो ये कथन है गुड़े एवं हार्ट का।
अगला प्रश्न है हमारा, बेरोजगारी, गरीबी व ग्रामीण विकास किस शोध के प्रमुख विषय हैं? तो व्यावहारिक शोध के प्रमुख विषय हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और आखिरी क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं, सामाजिक शोध विधि के विषय क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? तो सामाजिक शोध विधि के क्षेत्रों में आपका समस्या समाधान शामिल नहीं है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। उम्मीद करता हूं आपको टॉपिक पसंद आया होगा, सही लगा होगा सब चीजें, और अगर अच्छा लगा है तो इस तरह करते रहिए। कल हम भूमि सुधार पढ़ेंगे, अभी हिंदी की वीडियो डालूंगा, वो भी आपको देखना है। तो अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, और अच्छा अच्छा कोई गुड न्यूज़ आप जल्दी जल्दी मेरे को सुनाइए लेखपाल बन के। इसी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI की पाठशाला, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।